नमस्कार, आप देख रहे हैं देश का नंबर वन न्यूज चैनल News18 India. Lok Sabha चुनाव का हर बड़ा चेहरा और हर बड़ी खबर सिर्फ News18 India पर। दांव दिल्ली का भले हो, लेकिन बंगाल पर बाजी खेल रहे हैं सभी पार्टियां। फिलहाल बात बंगाल की हो तो हमारे साथ इस समय बंगाल की राजनीति के ध्रुव, एक ध्रुव कहे जाने वाले abhishek banerjee हैं। युवा नेता हैं, सांसद हैं, एक बहुत चर्चित चेहरा है, साथ ही साथ सरल स्वभाव है, लेकिन तीखे तेवर हैं। abhishek banerjee हमारे साथ हैं। सबसे पहले तो आपका स्वागत अभिषेक जी।
बहुत बहुत शुक्रिया, नमस्ते।
संभवतः ये पहली बार होगा कि आप कोलकाता में किसी हिंदी चैनल को इंटरव्यू दे रहे हैं।
जी।
तो आ, सवाल सबसे पहले राजनीतिक ही शुरू करते हैं और सबसे पहला सवाल यही कि चुनाव बड़ा है और 42 सीट्स हैं, bjp की बात करें पूरी जान फूंक दी है, प्रधानमंत्री आ चुके हैं एक हफ्ते में 3 बार करीब, और आपने भी पूरी जान लगा दी है।
हम्म।
bjp की तरफ से तो टारगेट 25 है फिलहाल।
मुझे तो लगा था bjp का टारगेट 35 है। कुछ दिनों पहले जब देश के गृह मंत्री amit shah जी यहाँ आए थे तो उन्होंने 25 का टारगेट रखा था। तो चुनाव जैसे ही घोषित हुआ उनका टारगेट 25 हो गया। मैं कोई एस्ट्रोलॉजर तो नहीं हूँ, ऐसे टारगेट तो नहीं दे सकता हूँ, पर bjp जब भी अपना टारगेट रखा है उसका आधा bjp को मिला है, आधा से भी कम मिला है। 200 का टारगेट रखा था इन्होंने 21 में, और नतीजे क्या आए ये आपके सामने हैं। तो उसी तरीके से उन्होंने टारगेट रखा है 25, वो उनका ठीक है, कार्यकर्ता को थोड़ा मोटिवेट करने के लिए वो टारगेट रखना बनता भी है और हर पार्टी करता है। और जहाँ तक जान लगाने वाली बात है, सब जो लड़ाई लड़ते हैं वो जीतने के लिए लड़ते हैं। तो चाहे प्रधानमंत्री हो या और कोई पॉलिटिकल पार्टी के लोग हो, सभी लड़ रहे हैं। आखिर में जनता तक, जनता के ऊपर छोड़ना चाहिए जनता किसको चुनेगी। लेकिन मुझे लगता है जो खाली चुनाव के समय पे आता है, 3 साल बंगाल के चुनाव के बाद 2021 के बाद से 24 तक, आप फरवरी के 29 तारीख प्रधानमंत्री आए, उसके पहले बंगाल में एक बार भी नहीं आए, तो वो ठीक नहीं है। आप देश के प्रधानमंत्री हो तो बंगाल के भी हो, तो बंगाल में भी आपको, आप अगर 10 बार यूपी जा रहे हो तो बंगाल में भी आते रहना चाहिए, खाली चुनाव के समय नहीं आना चाहिए।
सीटों की बात करें तो उधर तो 25 की बात हुई है, आप कितनी कह रहे हैं?
जी नहीं, मैं तो हर सीट लड़ने के लिए, जीतने के लिए लड़ रहा हूँ, खाली लड़ने के लिए तो लड़ नहीं रहा हूँ। तो मेरा, हमारा टारगेट तो हर एक सीट जीतना है, लेकिन जनता किसमें किसको जिताएगा और किसको हराएगी ये नतीजे जनता के ऊपर छोड़ देना चाहिए। और मैं ऐसे एस्ट्रोलॉजर हूँ नहीं, पर मैं इतना ज़रूर कह सकता हूँ कि 2019 में तृणमूल का जो परफॉर्मेंस था, आज से 5 साल पहले, in terms of vote share and number of seats we won, उससे बेहतर होगी। वो वोट परसेंटेज भी बढ़ेगा और नंबर ऑफ सीट भी बढ़ेगा।
तो मतलब 22 से एक बढ़ के 22 से ज़्यादा।
22 से ज़्यादा होगा, 22 से ज़्यादा होगा।
अब बात करें कि हाल ही में एक बड़ा कार्यक्रम ब्रिगेड, पहली बार ये देखा गया कि आप ही ने पूरी तरह से उसका संचालन किया, आप ही ने उसकी घोषणा की, आप ही ने पूरा कार्यक्रम देखा।
जी
उसके बाद से चर्चाएं, नाम जो कैंडिडेट्स के थे उसकी घोषणा भी उस मंच से आप ही ने की। उसके बाद से ऐसी चर्चाएं होने लगी कि तृणमूल congress के नए सेनापति कह लीजिए या फिर कह सकते हैं कि नेतृत्व में धीरे-धीरे,
जी। नहीं, वो तो ठीक है, वो लोग तो कहेंगे, कुछ ना कुछ तो कहते रहेंगे, लेकिन वो आप अगर ठीक तरीके से देखो तो वहाँ पे ब्रिगेड में पार्टी का सिद्धांत था, तो दीदी ने, हमारे पार्टी के जो चेयरपर्सन हैं, उन्होंने वो मौका मुझे दिया। मैं उनका आभार हूँ कि आप सारे कैंडिडेट्स का नाम इस मंच से अनाउंस करो, और उसके बाद सब मिल के काम किया है। एक आदमी कभी अकेला मिल के 10 दिन में 20 लाख लोगों का एक इतना बड़ा समावेश नहीं बना सकता, नहीं कर सकता। वो किसी में ताकत नहीं है। अगर जनता नहीं चाहे तो, या आपके जो समर्थक है, जो आपके लोग हैं, जो आपके साथ जुड़े हुए हैं, जो काम कर रहे हैं, जो पार्टी के कार्यकर्ता है, वो अगर नहीं चाहे तो अकेला कोई कुछ नहीं कर सकता। तो सब मिल के काम किया है, उसी का नतीजा है।
पर इसको लेकर के कई बार पार्टी के दो पक्षों के बीच में, ऐसा तृणमूल के बीच में दो पक्ष कहीं ना कहीं नजर आ गए हैं, बयानबाजी ऐसी होती है, नए पुराने नेताओं के बीच में मतभेद कहीं देखा जाता है, ऐसा कुछ है क्या?
ऐसा कुछ नहीं है। ऐसा होगा तो आप मुझे बताइए, एक दो उदाहरण दे दीजिए, कहीं है तो मैं उसको एड्रेस कर देता हूँ।
देखिए, हाल ही में कुणाल घोष की तरफ से बात आई थी कि रिटायरमेंट की एज होनी चाहिए नेताओं की, आपकी तरफ से भी कहीं ना कहीं उस तर्ज पर बातें आई हैं।
नहीं, ये खाली Politics के लिए नहीं है। आप लोग इसलिए मुझे ये सवाल बार-बार पूछते हैं क्योंकि मैं Politics में हूँ। मैं ये कहना कह रहा हूँ, या पहले भी जब मैं कहा है तो यही कहा है कि Politics में एक एज लिमिट होना चाहिए। क्यों होना चाहिए? इसका जस्टिफिकेशन ये है कि जैसे जैसे आपकी उम्र बढ़ते जाती है उतना उतना आपका प्रोडक्टिविटी कम होते जाता है। आज अगर मैं एक दिन में 12 घंटा 14 घंटा मेहनत कर सकता हूँ, आज मेरा 36 साल उम्र है, मैं 56 साल का जब होऊंगा तो शायद वो नहीं कर पाऊँ। But this is not applicable for everyone. आप, आप लोग इसका मुद्दा इसलिए बनाते हैं तो क्योंकि आप लोग हेडलाइंस ढूंढ के बनाते हैं कि भाई अभिषेक नहीं चाहता है कि ममता जी Politics में रहे। मैं ये नहीं कह रहा हूँ, ममता जी उस एज लिमिट में फिट ही नहीं होता है। She is an exception. वो 60 के ऊपर है, still she continues to work more than 12 hours a day. आप देश के प्रधानमंत्री की बात करें तो वो 72 के हैं, लेकिन still he continues to work more than 12-14 hours a day. तो ऐसे व्यतिक्रम लोग हर फील्ड में आपको एक दो मिलेगा, लेकिन सब ऐसे नहीं है। जैसे हर एज का एक लिमिट रहता है, कोई भी आप फील्ड में देखें, चाहे वो डॉक्टर हो, इंजीनियर हो, एक्टर हो, चाहे वो आपका Sports हो, हर जगह में रिटायरमेंट एज रहता है, लोग रिटायर कर जाते हैं। भाई कोई बड़ा एक्टर अगर पहले एक एक समय पे दिन में 14 घंटा 16 घंटा तीन तीन चार चार सेट पे काम किया है, वो नहीं कर सकता आज। But there is an exception, Amitabh Bachchan आज भी करता है। Sports में जो छब्बीस साल या अट्ठाईस साल का उम्र में जैसे खेल रहे हैं, वो सेम लेवल ऑफ फिटनेस नहीं रहेगा जब आप 40 साल के होगे। But Mahendra Singh Dhoni is 42 and continues to play the IPL and win it. So there are exceptions in every field, but सब ऐसे नहीं होता है। 100% में आपको 1% मिल जाएगा।
आपने ये बात कही तो सवाल उठने लगे थे कि क्या tmc में आप ये चाहते हैं कि ऐसा कुछ हो?
मैं ये अपने ऊपर कह रहा हूं, मैं ये कह रहा हूं कि मैं अगर 60 साल का होऊंगा या जब होऊंगा उसके बहुत पहले मैं Politics छोड़ दूंगा, और आप ये रिकॉर्ड पे रखिए।
बड़ी घोषणा है आपकी तरफ से। खैर, आगे बढ़ते हुए मुद्दों की बात करें तो एक बड़ा नाम संदेश खाली, प्रधानमंत्री पहली बार आए तब भी नाम लिया और जितनी भी सभाएं हुई, चाहे जो भी नेता हो, जरूर इसे बड़ा मुद्दा बना रहे हैं।
जी
सवाल ये उठाते हैं कि जो प्रमुख आरोपी था उसको कहीं ना कहीं शील्ड किया गया, उसको संरक्षण दिया गया और तुष्टिकरण की बात एक वर्ग विशेष को लेकर के।
आप मुझे बताइए संदेश खाली का मुद्दा है क्या? आप तो इतना दिन से पत्रकारिता कर रहे हैं, संदेश खाली का मुद्दा है क्या, आप बताइए।
देखिए, मुद्दा जो है संदेश खाली का उसको लेकर के, और या फिर ये कहें उससे भी ज्यादा बड़ी बात यह है कि
नहीं, मैं आपसे पूछ रहा हूं कि मुद्दा क्या है, वो वो उनका एलिगेशन क्या है?
जमीन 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 अधिग्रहण से लेकर के कुछ महिलाओं ने यौन शोषण तक के आरोप लगाए, ये मुद्दा है। लेकिन बात
तो दो दो एलिगेशन है, एक है जमीन हड़पना, एक है महिलाओं का शोषण। ये दो एलिगेशन आप लगा रहे हो। किसके खिलाफ आपने लगाया? तीन आदमियों के खिलाफ। एक है शिबो प्रसाद हजरा, एक है उत्तम सरदार, तीसरा है शेख शाहजहां। अब शेख शाहजहां का गिरफ्तारी में अगर हाईकोर्ट रोक लगा देगी तो आप कैसे उनको गिरफ्तार करोगे भाई, जरा मुझे बताइए। हाईकोर्ट का ऑर्डर है मेरा फोन पे, मैं आपको दिखा दूंगा, जहां पे हाईकोर्ट ने साफ साफ लिखा है कि the West Bengal police is stopped from proceeding with the investigation.
ये
If someone is not allowed to proceed with the investigation, how is he or she supposed to make inroads and arrest someone? आप मान लीजिए आप मेरा इंटरव्यू कर रहे हैं और यहाँ पे कोई मुझे बोल दिया भाई आपको इंटरव्यू देना है लेकिन आप मुंह नहीं खोल सकते, तो भाई मैं आपका इंटरव्यू कैसे दूंगा? आप इन्वेस्टिगेशन अगर स्टे कर दोगे तो आप गिरफ्तार कैसे करोगे? जिस दिन हाईकोर्ट ने ये क्लैरिफाई किया उसका 48 घंटे के अंदर शेख शाहजहां अरेस्ट हुआ। कौन किया? bjp का, मोदी जी का ईडीसीबीआई नहीं किया, पश्चिम बंगाल पुलिस ने गिरफ्तारी किया। महिलाओं का शोषण का जो आरोप लगाते हैं, आज 15-20 दिन हो गया शेख शाहजहां सीबीआई का कस्टडी में है, तो सीबीआई इन दोनों का कस्टडी क्यों नहीं लिया भाई?
ये शिबू हाजरा और उत्तम सरदार का कस्टडी नहीं मांगा अभी तक, क्यों?
आपको क्या लगता है क्या कारण?
नहीं, मैं पूछना चाहता हूं, मैं तो सीबीआई चलाता नहीं हूं। आप उनसे जरूर पूछिएगा ये सवाल कि आप महिलाओं का शोषण का आरोप लगाते हैं और जिनके खिलाफ आरोप है उनको आप कस्टडी में क्यों नहीं लिया? हो सकता है अब मैं कह रहा हूं तो कल ले।
अगला अगला मुद्दा जो जिस पर सवाल उठते हैं ज़्यादा, भ्रष्टाचार का, कहीं ना कहीं इसको लेकर के बड़े हमले होते हैं तृणमूल congress के ऊपर। कुछ तस्वीरें भी सामने आ चुकी है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हाल ही में आ, हमारे News18 India के कार्यक्रम में भी आए थे, राइजिंग भारत, उसमें भी ये चर्चा की कि मंत्री के घर से करोड़ों करोड़ रुपए निकलते हैं।
प्रधानमंत्री ने ये साफ साफ कहा है, ना खाऊंगा ना खाने दूंगा। ये वो 2014 से 14 के पहले से, चुनाव जीतने के पहले से वो बोलते हुए आ रहे हैं। आप मुझे बताइए, तृणमूल का कोई नेता या मंत्री का घर से 50 करोड़ रुपया मिला है, कोई दिक्कत नहीं, उसको फांसी पे लटकाओ। पर जो लोग टीवी में पैसे लेते हुए पकड़े गए स्टिंग ऑपरेशंस में, आप उनको पास में बिठा के भ्रष्टाचार के खिलाफ लड़ाई लड़ रहे हो। ये डबल स्टैंडर्ड नहीं है तो क्या है? ये हिपोक्रेसी नहीं है तो क्या है? हिमंत बिश्व शर्मा, जिसके खिलाफ सुदीप्तो सेन ने सीएमएम को चिट्ठी लिखा है, चीफ मेट्रोपॉलिटन मैजिस्ट्रेट को, कि इसको पैसा दिया हूं, ये मेरे से पैसा लिया है, उसको आप मुख्यमंत्री बनाए हो। आप ऐसे लड़ोगे जंग भ्रष्टाचार के खिलाफ? मतलब कोई भ्रष्टाचार करे, खून करे, कोई करप्शन में लिप्त हो और कल जाके भाजपा का फ्लैग पकड़ ले तो वो साफ है, वॉशिंग मशीन, और नहीं पकड़े तो वो चोर है। पर तुम करो तो चमत्कार, हम करें तो बलात्कार। तुम करो तो बहुत अच्छा, तुम करो तो रामलीला, हम करें तो भाई कैरेक्टर ढीला। ये डबल स्टैंडर्ड नहीं चलेगा। आप लो, आप करके दिखाओ। मैं कह रहा हूं भाई, तृणमूल का कोई भी नेता के घर से अगर दस पैसा भी मिला है, उसको फांसी पे लटकाओ। आप कहो कि भाई शुभेंदु अधिकारी, शुभेंदु, हिमंत बिश्व शर्मा, नारायण राणे, अजीत पवार, इनको फांसी पे लटकाओ। जिस अजीत पवार के खिलाफ आप एक साल पहले तक भी आरोप लगाते थे कि सत्तर हजार करोड़ का एलिगेशन लेके स्कैम किया है, वो अजीत पवार आज आप ही का सरकार का डेप्यूटी चीफ मिनिस्टर है। क्यों? एनडीए में आ गया इसलिए।
अभिषेक, सीए को लेकर
तो ये डबल स्टैंडर्ड नहीं चल सकता है। आप जो कह रहे हो वो करके दिखाओ। आपके नज़र में आप देश का प्रधानमंत्री हो, आप सबके खिलाफ लड़ रहे हो। जो bjp आएगा वो दूध का धुला नहीं हो सकता। आप सबके खिलाफ लेके दिखाओ, मैं अप्रिशिएट करूंगा।
अभिषेक
लेकिन आप ये नहीं कर रहे हो, इसलिए दिक्कत हो रहा है।
सीए को लेकर के ये आ, कहा जा रहा है कि ये तो नागरिकता देने का कानून है, किसी की नागरिकता ली नहीं जाएगी, फिर इस पर ऐतराज क्यों?
ये इसलिए कहा जा रहा है क्योंकि अभी जो देश का गृह मंत्री है amit shah, वो 2019 के चुनाव के पहले तब वो bjp के राष्ट्रीय अध्यक्ष थे। उस टाइम पे बंगाल में आके उन्होंने कहा कि आप क्रोनोलॉजी समझिए, पहले सीएए आएगा फिर एनआरसी आएगा, और उसके बाद एनआरसी आया भी। असम में आपने देखा होगा 19 लाख लोगों का नाम आया, उसमें से 12 लाख हिंदू बंगालियों का नाम आया और बाकी मुसलमान भाइयों का नाम आया। तो सीएए से दिक्कत नहीं है, दिक्कत आप सीएए और एनआरसी को मिला रहे हो। आप गृह मंत्री के नाते एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करो, एक बैठक से घोषणा करो कि भाई सीएए होगा, एनआरसी नहीं होगा, मैं सीएए को सपोर्ट करूंगा, I will support CAA, but आप क्लैरिफाई कर दो। आप सीएए करोगे उसके बाद एनआरसी करोगे, दिक्कत वहां है। तो सीएए का नाम पे दोगे और एनआरसी का नाम पे लोगे। When you are saying CAA with the backdrop of NRC and combining the two, it is becoming an obnoxious, lethal combination. दिक्कत वहां हो रहा है। इसलिए मैं कह रहा हूं, हम लोग कह रहे हैं कि सीएए नागरिकता लेने की आइन है, लॉ है, क्योंकि आप एनआरसी करोगे, एनआरसी नागरिकता लेती है। आप अनाउंस कर दो, हम सीएए सपोर्ट करेंगे। मैं चुनौती देता हूं, let Amit Shah do a press conference like the way he did in Bengal before 2019 polls and stated that the next step of CAA will be NRC. Let him clarify and say that there will be no NRC. आपको सीएए मिलेगा, एनआरसी नहीं होगा, हम समर्थन करेंगे सीएए का।
आ, एक सवाल गठबंधन को लेकर के, mamata banerjee ही अगुआ रही सबसे पहले, उसका, उसकी शुरुआत की, सबको एकजुट किया, आप खुद भी कई मीटिंग्स में शामिल हुए, लेकिन बात नहीं बन पाई।
जी
अब एकला चलो की नीति पर ही आप चल रहे हैं, कहाँ बात बिगड़ी? क्या
नहीं, वो जब हमारा बैठक शुरू हुआ, जून के महीने से शुरू हुआ, पहला बैठक पटना में हुआ और उसके बाद दो चार बैठकें हुई, तो हम लोग ने हर बार यही कहा, और ये कोई छुपी हुई नहीं है, वहाँ पे पचासों लोग रहते थे, उसके बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस भी होता था। हम लोग ने बार बार कहा है कि सीट शेयरिंग वाला जो फॉर्मूला है वो हम लोग को पहले तय करना चाहिए। आप मानिए कहीं पे अगर आपका दिक्कत है, जैसे congress का आर्ग्यूमेंट ये था कि हमारा तो दिल्ली में दिक्कत है, आपके साथ लड़ाई है, पंजाब में आपके साथ लड़ाई है, केरल में लेफ्ट के साथ लड़ाई है, तेलंगाना में केसीआर के साथ लड़ाई है, बंगाल में तृणमूल के साथ लड़ाई है। तो मैंने कहा कोई दिक्कत नहीं है, सब मिला के डेढ़ सौ सीट ही होता है, आप ये डेढ़ सौ सीट किनारे रखिए एक बार, उसको साइड में रख के आप बाकी चार सौ सीट में तय कर लीजिए। उन्होंने वो भी नहीं किया। उनको शायद ये लग रहा था कि जो विधानसभा के पांच राज्यों में चुनाव चल रहे थे, उनके नतीजे जब आएंगे तो वो तीन चार राज्यों में जीत हासिल करेंगे और उसके बाद उनका बार्गेनिंग पावर बढ़ेगा। तो जहां उनको दो सीट मिलनी है वो दस मांगेंगे, जहां पाँच मिलनी है वहाँ बीस मांगेंगे, जहां बीस मिलनी है वहाँ पचास मांगेंगे। तो इसी चक्कर में वो रह गए। हमने कहा कोई बात नहीं, आप कैंडिडेट छोड़ दो, आपको इसी मुद्दे पे इलेक्शन जब अनाउंस होगा उसी मुद्दे पे लड़ना है कि भाई कौन कहाँ पे लड़ेगा, तो वो लड़ाई पहले कर लो। आप फरवरी मार्च में नहीं लड़के अब जुलाई में लड़ लो, तय कर लो कि कौन सा सीट में तृणमूल लड़ेगा, कौन सा सीट में वो नहीं किए, वो नहीं किए। मैं छः बजे गया, उनके साथ बैठक किया, मेरा तो कोई ईगो नहीं है, मेरा कोई, हम तो झुके भाई, हम गए जहां बुलाए गए, बात किए, उसके बाद फोन में ही बात हुआ। आप करना नहीं चाहते तो उनका मर्जी, आप क्या कर सकते हैं, आप जोर ज़बरदस्ती किसी को फोर्स नहीं कर कर सकते हो। पर लास्ट मीटिंग में जो मीटिंग हुआ दिल्ली में, उसमें हमने ये साफ साफ ये भी कह दिया, सत्रह तारीख को दिसंबर के महीने में ये मीटिंग हुआ जहाँ तक मुझे याद है, हमने ये भी कह दिया कि आप इकतीस तक समय ले लो, इकतीस दिसंबर 2023 तक, इसके पहले अगर आप कर सकते हो तो अच्छी बात है, नहीं तो अलग हम लोग लड़ेंगे और समय हम लोग बर्बाद नहीं कर सकते। टाइम is of essence, और टाइम निकल जाएगा तो फिर कोई फ़ायदा नहीं है।
क्या ये शिकायत खासतौर पर rahul gandhi से है? उनसे आपकी?
नहीं, मैं किसी का नाम नहीं लूँगा और ये टिप्पणी करना ठीक भी नहीं है। मैं congress लीडरशिप को कहूँगा, मैं तो मिला उनसे, बात किया, मैं किसी का नाम नहीं लूँगा, पर सबको पता है मैं किससे मिला, किससे बात किया, so leave it at that.
मैं खुद कहती हूँ कि आपने rahul gandhi से मुलाकात की और नतीजा तक नहीं पहुंची बात। rahul gandhi के बारे में क्या कहेंगे, क्या आपने देखा, क्या आकलन किया?
नहीं, मैं उनको आंकलन करने वाला कौन होता हूँ? मैं तो बहुत साधारण से व्यक्ति हूँ, बहुत बड़े नेता है, मैं क्या कह सकता हूँ? तो congress पार्टी के लीडर है, मैं तो छोटा सा एक बस मामूली तृणमूल का कार्यकर्ता हूँ, एमपी हूँ, मैं आंकलन करने वाला कौन होता हूँ?
एक और rahul gandhi के बारे में क्या विचारधारा बनी हो?
वो लोग कहेंगे, लोग तय करेंगे, मैं कौन होता हूँ।
एक और congress के नेता अधीर रंजन चौधरी, वो काफ़ी कुछ कह रहे थे और संभवतः यही कारण है कि सबसे मजबूत दावेदार आपने उन्हीं के खिलाफ खड़ा कर दिया है, क्रिकेटर यूसुफ पठान।
जी नहीं, नहीं, मजबूत दावेदार की कोई बात नहीं है। हम जो जहाँ भी लड़ाई लड़ रहे हैं, मैंने पहले भी आपको कहा कि वो सीट जीतने के लिए लड़ रहे हैं और पूरी ताकत, शक्ति, संसाधन, बुद्धि सब लगा के लड़ रहे हैं। तो ऐसा नहीं है कि बहरामपुर में वो लड़ रहे हैं तो अधीर चौधरी के खिलाफ किसी को खड़ा कर दिया, वो सीट तृणमूल जीतने के लिए लड़ रहे हैं। क्योंकि बहरामपुर में दस साल से congress के अध्यक्ष के नाते अधीर चौधरी जीतने के बाद भी उन्होंने कभी बहरामपुर के लिए उतना काम नहीं किया जो करना चाहिए। और आप देखो तो लगातार ये तृणमूल के ऊपर जो आक्रमण होते रहा है, एक समय पे, एक ही दिन पे, एक ही समय पे ममता दी राहुल के साथ बैठ के, rahul gandhi के साथ बैठ के, सोनिया जी के साथ बैठ के, खड़गे जी के साथ बैठ के बैठक कर रहे, india alliance की बैठक हो रहे, और बंगाल से बैठ के उन्हीं के प्रदेश के अध्यक्ष अधीर चौधरी ममता जी को अटैक कर रहे। दोनों एक साथ, एक साथ नहीं हो सकता। और Adhir Chowdhury is challenging mamata banerjee to come and contest against him.
What is failing him to challenge Amit Shah और bjp टॉप ब्रास? वो तो नहीं कर रहे। तो हम वो सीट जीतने के लिए गए हैं, तो चाहे कोई भी लड़े, तृणमूल का एक साधारण आम कार्यकर्ता भी लड़े तो वो सीट हम लोग जीतेंगे।
एक ट्वीट आपका इस विषय में मुझे याद आ रहा है कि आपने ये कह सकते हैं कि ऐसा कुछ तंज किया था कि सीटें ज़्यादा मांग रहे हैं बंगाल में और अपने मेघालय वगैरह में हमारे जो है वोट शेयर कहीं ज़्यादा congress से है। तो एक तरफ ये
नहीं, मैं वो फॉर्मूला का बात किया था कि आप अगर सीट शेयरिंग का फॉर्मूला क्या होगा, कोई कहेगा भाई मेरा वोट परसेंट के हिसाब से दो, या मेरा विधानसभा में जो रिप्रेजेंटेशन है उसके हिसाब से दो, या लोकसभा में जो है उसके हिसाब से दो, या मेरा जो वोट शेयर है स्टेट वाइज मैक्रो लेवल पे उसके ऊपर दो। तो congress का अगर आप देखें तो यहाँ फॉर्मूला क्या होगा, इनका विधायक है नहीं। अगर आप एमपी के हिसाब से देखें दो एमपी है, अगर आप वोट शेयर के हिसाब से देखें तो तीन परसेंट है। तो आप तीन परसेंट पे अगर चार परसेंट वोट पे दस एमपी सीट मांगते हो या छः एमपी सीट मांगते हो, तब तृणमूल का पंद्रह परसेंट वोट मेघालय में है, तो दोनों सीट मांगना चाहिए। मैं उस आधार पे कहा हूँ। हमने जो ऑटोनोमस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल इलेक्शन अभी तीन महीना पहले असम में लड़ा, वहाँ पे जो सीट में तृणमूल कंटेस्ट किया उसमें तृणमूल का वोट परसेंट congress से ज़्यादा है। उस हिसाब से असम में अगर चौदह सीट है, हमें तो सात सीट मांगना चाहिए।
अभिषेक, इससे हटकर अगर बात करें तो कई बार सीबीआई कई केसेस में आपको बुला चुकी है, ईडी बुला चुकी है, आपके पत्नी को भी वहाँ पर जाना पड़ा, ऐसी भी घटना देखी गई है कि एयरपोर्ट पर उनको जाने से रोक दिया गया। इन चीज़ों को आप कैसे देखते हैं?
नहीं, ये तो पॉलिटिकल प्रेशर टैक्टिक्स है, ये तो होता ही रहेगा। अब ये तो किसी का हाथ में नहीं है, ये तो बार बार मैं कोर्ट में गया हूँ, लीगली लड़ रहा हूँ और ये चलता रहेगा। क्यों कर रहा है? जब मैं यात्रा पे होता हूँ तब मुझे समन दिया जाता है, जब जिस दिन इंडिया का बैठक होता है आप उस दिन मुझे समन देते हो, जब मैं धरने पे बैठता हूँ उस दिन मुझे बुलाते हो, मेरा वाइफ को बुलाते हो। अच्छा, एयरपोर्ट ने आपने रोक लगाई, सुप्रीम कोर्ट गया, फिर बोला नहीं हमने रोक नहीं लगाया, सुप्रीम कोर्ट में आपको माफ़ी मांगनी पड़ी। तो ये तो पॉलिटिकल प्रेशर टैक्टिक्स है। जो भी bjp के खिलाफ लड़ रहा है उसके पास तीन रास्ता है, ये आपको समझना पड़ेगा और ये समझना बहुत ज़रूरी है। क्या तीन रास्ते हैं? पहला रास्ता है कि भाई आप इनके खिलाफ लड़ाई लड़ते रहो, सर ऊंचा करके कोर्ट में जाओ जैसे लड़ रहे हो और झुकना नहीं है, कुछ भी हो जाए लड़ते रहो। दूसरा रास्ता है भाई आप चुप हो जाओ, बैठ जाओ, Politics छोड़ दो। तीसरा रास्ता है bjp चले जाओ। ये तीन ऑप्शन है। तो कौन सा चुनना है, जिसको जो सूट करेगा वो वही चुनेगा। मुझे पहला वाला सूट किया कि मैं सर नहीं झुकाऊंगा, अगर मैं सर झुकाऊंगा तो जनता के आगे झुकाऊंगा, इनके आगे नहीं। If I have to bow, I bow before the power of the people, not before the people in power.
हाल में कई नेता भी tmc छोड़ करके bjp में जाते नजर आए हैं, संभव है चुनाव के पहले और भी कई नाम हों।
नहीं, ये तो हर पॉलिटिकल पार्टी के, तो bjp के लोग हमारे में भी आए हैं, कहीं bjp के लोग तो जाते नहीं हैं। अब देखो 2021 के चुनाव के बाद bjp के दोनों एमपी आए, एक में रिज़ाइन भी किया, बाबुल सुप्रियो आए, वो अपना सीट रिज़ाइन किया, वहाँ से शत्रुघ्न सिन्हा खड़ा हुआ बाई इलेक्शन में, 3 लाख के मार्जिन से वो अपना सीट जीते, जो 2 लाख का मार्जिन से bjp जीता था। तो ये तो हर पॉलिटिकल पार्टी में होता है और जनता के पास जाने का अधिकार सबको है, चाहे वो तृणमूल हो, congress हो, bjp हो। जनता किसको चुनेगी ये फैसला जनता के ऊपर छोड़ना चाहिए।
एक सवाल ज़रा राजनीति से हट करके, या फिर यूं कहें कि शुरुआत आपकी राजनीति में कैसे, क्योंकि आप ये पहला, पहली बार कोलकाता में किसी नेशनल चैनल से, हिंदी चैनल से बात कर रहे हैं, तो लोग जानना चाहेंगे राजनीति में रुचि कब से शुरू हुई, शुरुआत कैसे हुई? अभिभावक हैं आपकी mamata banerjee, राजनीति में भी घर में भी क्या बहुत स्ट्रिक्ट रही है?
नहीं, वो तो बचपन से उनका संघर्ष, लड़ाई, ये देखते हुए आप, आपका बचपन बीता है। मैं बचपन से उनका संघर्ष देखा हूँ, उनका लड़ाई देखा हूँ, 4 साल 5 साल का जितना मुझे याद है, और तभी से मैं, मैंने तय कर लिया था कि अगर मौका मिलेगा तो I will take and draw inspiration from her and make sure that I put my 100% in serving the people like she has done. तो वही इंस्पिरेशन है। और फिर 2014 में मुझे पहला बार चुनाव लड़ने का मौका मिला डायमंड हार्बर से। ऐसा नहीं कि भाई तृणमूल का जो गढ़ है उस टाइम पे साउथ कलकत्ता था, तो मुझे साउथ कलकत्ता से खड़ा नहीं किया गया, मुझे डायमंड हार्बर से खड़ा इसलिए किया गया क्योंकि वहाँ के जो सांसद थे वो चले गए congress में, वो भी है नहीं हमारे बीच, सोमेन मित्रा, तो वो चले गए तृणमूल छोड़ के congress में, तो वो सीट खाली हो गया, तो इसीलिए मुझे वहाँ भेजा गया। अब लोग कहते हैं वो तृणमूल का बेस्टियन है, गढ़ है, गढ़ है, तो ठीक है, मुझे वो मौका मिला, मैंने काम किया, 10 साल लोगों का सेवा किया, साथ रहा, जितना मुझसे बन पाया मैं करा, साथ रहा, साथ निभाया, खराब समय में उनके साथ चला, और जितना काम मैं कर सका डायमंड हार्बर में पिछले 10 सालों में 5,580 करोड़ रुपए का काम हुआ है। उसका एक पूरा बुकलेट भी मैंने बनाया है, किसी को अगर कोई सवाल भी पूछना है तो वो बुकलेट है, तो मैं किसी को भी भेज सकता हूँ। अगर विरोधी पक्ष का कोई नेता अगर जानना चाहे कि भाई ये झूठ बोल रहा है, ऐसा नहीं हो सकता, तो उनका एड्रेस मुझे दीजिएगा, मैं भेज दूंगा।
नहीं, हम सब ने देखा है कि डायमंड हार्बर मॉडल एक अलग खड़ा कर लिया है।
मैं कोशिश किया है, कोविड के टाइम में भी किया है, देश का सबसे बड़ा ड्रिंकिंग वाटर प्रोजेक्ट वहाँ पे बन रहा है, 1400 करोड़ रुपए खर्चा करके। कोविड के टाइम पे एक दिन में 50,000 टेस्ट, जिस टाइम पे पॉजिटिविटी रेट था आपका 24-25%, उस टाइम पे और 4-5 दिन के अंदर उसको 2% पे लाना, ये कहीं हुआ नहीं है। फिर पहला बार जब कोविड का फर्स्ट वेव था, उस टाइम पे सब कुछ लॉकडाउन के कारण अचानक बंद हो गया। उस टाइम पे 21 कम्युनिटी किचन खोल के 20 लाख लोगों तक खाना पहुंचाना लगातार 15 दिन वो किया है। कोविड टेस्टिंग हुआ है, इंडिया का सबसे बड़ा वाटर प्रोजेक्ट, रास्ते का काम कम से कम दो ढाई हज़ार करोड़ का हुआ है। फिर ऑडिटोरियम हो, मेडिकल कॉलेज हो, वुमेन यूनिवर्सिटी हो, आईटीआई हो, पॉलिटेक्निक हो, ब्रिजेस हो, हर तरीके से कोशिश किया है कि लोगों का काम कर सकूं और मैंने कोई कसर नहीं छोड़ा।
अभिषेक, आप बोलते बहुत अच्छा है, मैंने जनसभाओं में भी देखा है कि भीड़ काफ़ी तालियां वालियां बजाती है। ये भी सीख क्या दीदी से मिली है और एज ए टीचर क्या बड़ी स्ट्रिक्ट हैं जैसे हम लोग जो?
नहीं नहीं, वो तो आप देखते देखते आप रोज़ ही कुछ ना कुछ सीखते हैं और सबसे आप सीखते हैं, खाली दीदी से तो नहीं, दीदी से ज़रूर मैं सीखा हूँ, ज़िंदगी का बहुत कुछ उनसे सीखा हूँ। लड़ाई और संघर्ष करने का जो ताकत और प्रेरणा उनसे मिली है वो शायद ही किसी और से मिल पाएगा। लेकिन आप रोज़ कुछ ना कुछ सीखते हैं, आप जनता के बीच में जब रहते हैं तब सीखते हैं। मैं लगातार जब यात्रा में था तो ढाई महीना में रास्ते में था, मैं बहुत कुछ सीखा, लोगों का समझ, सोच, क्या उनका दिक्कतें हैं। क्योंकि हम लोग जो Politics में है या जो शहरों में रहते हैं उनको लगता है कि भाई ये सब कोई इशू ही नहीं है, लेकिन अगला इशू कुछ और होता है। तो लोगों के बीच में जब मैं रहा तब सबसे ज़्यादा सीखने का मुझे मौका मिला।
एक अंतिम सवाल, आप सिर्फ सांसद नहीं हैं, युवा नेता भी हैं, general secretary, national general secretary भी हैं तृणमूल congress के। कभी क्या ममता जी के साथ मतभेद?
बिल्कुल होता है और वो होना भी चाहिए। आर्ग्यूमेंट इज़ ऑलवेज हेल्दी, कोई दिक्कत नहीं है। अगर मैं कहूँगा नहीं होता है वो तो ज़रा सा झूठ है। जो भी लोग काम करते हैं, आप भी अपना चैनल में पांच लोगों के साथ मिलते होंगे, बात करते होंगे, आर्ग्यूमेंट होगा। मान लीजिए ये कप रखा है, यहाँ पे आधा पानी रहेगा तो आप कहेंगे भाई आधा पानी है, मैं कहूँगा आधा खाली है। दोनों सही है अपनी अपनी जगह पे, पर्सपेक्टिव की बात है एंड वो हेल्दी है, वो कोई दिक्कत नहीं है।
बहुत बहुत धन्यवाद अभिषेक जी, न्यूज़ 18 इंडिया से बात करने के लिए।
बहुत बहुत शुक्रिया, thank you, thank you, नमस्ते।